आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में हम यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ यानी कक्षा बारह विषय samajshastra के इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर को बहुत ही आसान तरीके से समझते हैं कि किस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और यह जो प्रश्न पत्र है यह उसी तरह से ही आपको अब बनाया गया है जैसे आपका बोर्ड में आएगा। समय आपका तीन घंटे पंद्रह मिनट और पूर्णांक आपके सत्तर नंबर के होंगे। जो बच्चे इस चैनल पर नए हो, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के विद्यार्थियों की तैयारी बहुत ही अच्छे से करवाई जाती है। तो आइए बिना रुके हम इसे शुरू करते हैं। पहले आपका सभी प्रश्न करना अनिवार्य रहेगा, बहुविकल्पीय प्रश्न है। काका, उपनिवेशवाद किस सोच का प्रतिफल है? समाजवाद, वैश्वीकरण, मानवतावाद या साम्राज्यवाद? तो इसका सही उत्तर होगा साम्राज्यवाद। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ सैंतालीस या अठारह सौ पचासी? तो स्थापना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम ने किया था। ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी में किया था। स्त्री पुरुष अनुपात किस राज्य में सबसे कम है? बिहार, हरियाणा, तमिलनाडु या पश्चिम बंगाल? तो सबसे कम जो अनुपात है वह हरियाणा का है, लगभग आपका एक हजार पर पुरुषों पर लगभग सात सौ स्त्रियां हैं, जो कि यह सबसे कम अनुपात का अनुपात वाला राज्य है स्त्री और पुरुष में। उसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है, कौन प्राकृतिक पर्यावरण के निकट है? भारतीय समाज, औद्योगिक समाज, शहरी समाज या ग्रामीण समाज? तो इसका सही आपका उत्तर है ग्रामीण समाज। इनमें से कौन एक जाति है? राजपूत, वैश्य, शूद्र या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर आपका होगा राजपूत। क्या है? इनमें से कौन एक संस्था है? राष्ट्र, नातेदारी, गांव या ये सभी? तो हम लोग जानते हैं जिसमें ये सभी होता है वही उत्तर सही होता है, लेकिन इसमें सही उत्तर आपका रहेगा राष्ट्र। भारत में मंडल आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ उन्यासी में? जो प्रश्न है तो इसका सही आपका उत्तर होगा उन्नीस सौ उन्यासी में, राइट आंसर। अगला है, भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? दो हज़ार एक, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ सत्तानवे में या दो हज़ार सात में? तो आपको हम बता दें ये सभी प्रश्न क्या हैं, गलत हैं। इसका जो सही उत्तर होगा आपका वह उन्नीस सौ बानवे में इसका सही उत्तर है। अब हम अगले प्रश्न को देखते हैं, यानी झा को सामुदायिक पहचान की प्रकृति अर्जित, प्रदत्त, राष्ट्रीय या परिवर्तनशील। तो इसका सही आपका उत्तर होगा राष्ट्रीय, यह आपका यह है। भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ छह, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ चौदह या उन्नीस सौ इक्यावन में? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है उन्नीस सौ छह में। अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं जिसमें केवल अति लघुत्तरीय प्रश्न दिए गए हैं। का है औद्योगिकरण से क्या तात्पर्य है, क्षेत्रवाद से आप क्या समझते हैं, जातिवाद क्या है, समावेशी राष्ट्र का क्या अर्थ है, नागरिक समाज क्या है, परियोजना कार्य की क्या उपयोगिता है, संरचनात्मक परिवर्तन का क्या अर्थ है, विसंस्कृतिकरण क्या है स्पष्ट कीजिए, सुधार आंदोलन का क्या अर्थ है, यह आपका यहाँ है या मौलिक अधिकार का क्या अर्थ है, यह आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न से लिए गए हैं जो कि सभी प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। अब हम लघुत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं। पहला, संविधान की जरूरत हमें क्यों है, पंचायतों की सफलता के लिए सुझाव दीजिए, कृषक वर्ग को परिभाषित कीजिए, भारत में उदारीकरण के मुख्य उद्देश्य क्या हैं, नियोजन औद्योगिकरण का क्या अर्थ है। ये जितने भी प्रश्न आपके हैं ये लघुत्तरीय के हैं जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद आपका आता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। पहला, उपनिवेशवाद क्या है, इसकी विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए और उसमें अथवा करके भी आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, तो आइए हम देख लेते हैं। अथवा करके जो पूछा है, क्षेत्रवाद पर लघु समाजशास्त्रीय निबंध, दोनों में से आपको केवल एक करना है। उसके बाद है भारतीय लोकतंत्र की कहानी का संक्षेप में वर्णन कीजिए अथवा ग्रामीण जीवन में पंचायतों की भूमिका, दोनों में से एक प्रश्न आपको हल करने हैं। भूमि सुधार के कार्यक्रमों पर प्रकाश डालिए अथवा उदारीकरण से संबंधित उन दशाओं का वर्णन कीजिए जिन्होंने छोटे और बड़े किसानों के बीच आर्थिक समानताओं में वृद्धि की हो। यह आपका इम्पॉर्टेंट मॉडल पेपर है कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए, जो कि विषय samajshastra लिए होंगे उनके लिए। तो जो बच्चे इस चैनल पर नए हो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी तैयारी इस चैनल पर बहुत ही अच्छे से करवाई जा रही है। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।